दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर, जहां हम आपके लिए लाते हैं ऑटोमोटिव जगत की सबसे ताज़ा और महत्वपूर्ण जानकारियां। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी Mini SUV के बारे में जो जापान की सड़कों पर पहले से ही धमाल मचा रही है और अब यह जल्द ही भारत में दस्तक देने वाली है। जी हां, हम बात कर रहे हैं Maruti Suzuki Hustler की, जिसे टेस्टिंग के दौरान भारत में कई बार देखा गया है। इस वीडियो में हम आपको Hustler के संभावित features, स्पेसिफिकेशन और इसकी तुलना अन्य मिनी एसयूवीज जैसे Hyundai Exter, Citroen C3 और Tata Punch से करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं Hustler के एक्सटीरियर की। अगर डायमेंशन की बात करें तो Hustler की लंबाई तीन दशमलव तीन नौ मीटर, चौड़ाई एक दशमलव चार सात मीटर और इसका व्हील बेस दो दशमलव चार मीटर के करीब होगा। इसका कॉम्पैक्ट साइज इसे शहरी ड्राइविंग के लिए बेहद अनुकूल बनाता है। Hustler के एक्सटीरियर में आपको सुजुकी की बैजिंग के साथ राउंड शेप में projector headlamps, LED daytime running lights, LED tail lights, आ सोलह इंच के अलॉय व्हील्स और रूफ रेल जैसे features मिलेंगे। यह एसयूवी अपने आकर्षक और बोल्ड डिजाइन के लिए जानी जाती है। अब बात करते हैं Hustler के इंजन और परफॉर्मेंस की। भारतीय बाजार के लिए इसमें आपको एक दशमलव दो लीटर का थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन मिल सकता है, जो 80 बीएचपी के करीब पावर और 112 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करेगा। इस इंजन के साथ आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों गियरबॉक्स ऑप्शंस मिलेंगे। यह इंजन न केवल पावरफुल है, बल्कि फ्यूल एफिशिएंसी के मामले में भी शानदार प्रदर्शन करता है, जो इसे एक बेहतरीन चॉइस बनाता है शहरी और लंबी ड्राइव्स के लिए। Hustler के इंटीरियर में भी कई शानदार features होंगे। इसमें आपको सॉफ्ट टच डैशबोर्ड, आठ इंच का touch screen infotainment display, semi digital instrument cluster, multifunctional steering wheel और फाइव परसेंट की कंफर्टेबल सीटिंग अरेंजमेंट मिलेगी। इसके अलावा large boot space, automatic climate control और हाइट एडजस्टेबल ड्राइवर सीट जैसे features भी इस एसयूवी के इंटीरियर को प्रीमियम और आरामदायक बनाएंगे। अब बात करते हैं सेफ्टी features की, जो Hustler को अपने सेगमेंट में अलग बनाते हैं। इसमें आपको reverse parking camera, high strength steel body, all airbags, seat belt reminder with pretensioner, electronic stability program और डिस्क ब्रेक जैसे features मिल सकते हैं। ये सभी features इस एसयूवी को न केवल सुरक्षित बनाते हैं, बल्कि इसे चलाने का अनुभव भी अधिक आत्मविश्वासपूर्ण बनाते हैं। अगर कीमत की बात करें तो एक अनुमान के अनुसार Maruti Suzuki Hustler की शुरुआती कीमत छह लाख रुपए तक हो सकती है। यह इसे भारतीय बाजार में एक कॉम्पिटिटिव ऑप्शन बना देगा, खासकर जब हम इसकी तुलना अन्य मिनी एसयूवी से करते हैं। तो दोस्तों, यह था हमारा आज का वीडियो Maruti Suzuki Hustler के संभावित features और specifications के बारे में। क्या आप इस Mini SUV को खरीदने में रुचि रखते हैं?
हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।